नमस्कार मैं हम वुज्जा और आप देख रहे हैं फिल्मी वीट अब मुंबई में शुरू हुई दिपिका पादकोर्ण के छपाक की शूटिंग जियां अक्ट्रेस दिपिका पादकोर्ण ने दिल्ली में अपनी फिल्म छपाक की शूटिंग समापकर अब मुंबई का रुख किया है आज से छपाक की शूटिंग मुंबई में शुरू हो चुकी है वेल दिपेका पादकोन इन दिनों मेगना गुलजार की फिल्म छपा के शूटिंग कर रही है पिछले महीने दिल्ली के सक्त गर में और पबलिक के भी शहर में कई घने इलाकों में फिल्म के शूटिंग की गई दिल्ली में शूटिंग के दौरान तमाम लोगों ने छुपकर कई वीडियो भी निकाले जो बहुत वाइरल भी हुए अब आज से फिल्म के शूटिंग मुंबई के स्टूडियो में शुरू हो गई है फिल्म के कुछ हिसे को साउथ मुंबई के इलाको जैसे गेटवे ओफ इंडिया, ताज होटेल, कुलाबा, रीगल सिरेमा, चर्च गेट के साथ कई आइकॉनिक जगों पर शूट किया जाएगा मुंबई के फेमस मंदिर दरगाह और चर्च में भी फिल्म को शूट किया जा सकता है आउटडोर के बाद फिल्म मुंबई के इंडोर स्टूडियो में होगी फिल्म में दिपिका पादकोन के साथ विक्रांट मैसी मुख्य भूमिका में है दिल्ली में शूटिंग के दरान दिपिका और विक्रांट को अकसर दिल्ली के अलग-अलग जगों पर सिट पर देखा जाता रहा दोनों का किसिंग सीन भी वाइरल हुआ मेगना द्वरा निर्देशित छपाक एसेट अटेक सर्वाइवर लक्षमिय अग्रवाल के असल कहानी पर आधारित है दिपिका फिल्म में मालती का किरदार निभादे नजर आएंगी 25 मार्च को फिल्म का पहला क्षिडिल शुरू हुआ था तब दिपिका नी छपाक का पहला लुक पेश किया था जिसमें वो चेहरे पर जलने के निशान के साथ नजर आ रही थी दिपिका को अपने इस चुनोती पूर्ण किरदार के लिए अभी से बहुत ज़ादा सरहना मिल रही है लक्षमी पर मार्च 2005 में 15 साल की उम्र में एसिट से हमला किया गया था मेगना की ये फिल्म 10 जैनवरी 2020 में सिनेमा घरों में रिलीज होगी आपको बता दें कि छपाक के सेट से लगातार हो रहे फोटोज और वीडियोज की वज़र से मेकर्स को लग रहा है कि उन्हें सेट पर सुरक्षा बढ़ानी पड़ेगी नई तो फिल्म में लोगों का उत्साह रिलीज होने से पहले ही खत्म हो जाएगा इसलिए मुंबई में शूटिंग शेडियूल के लिए तगड़ी सुरक्षा सेट पर रखी गई है वहीं इसके बाद शूटिंग अमेरिका में की जाएगी फिल्म की डिरेक्टर मेगना गुलजार है जिनकी बनाई हुई फिल्म में काफी ज़्यादा कारूबार करती है और काफी पसंद की जाती है फिल्हाल छपाक से जुड़ी हुई ये एक बड़ी खबर अब मुंबई में शुरू हो चुकी है इसकी शूटिंग फिल्हाल इस वीडियो में बस इतना ही